हलो गाइस और वेलकम बैकु फ्रेटिश कर रहे हैं जो भी आपके आपके आपका इस अपस्टोपिकर आपको पता लगा ने किस तरद की कोशंच आते इन और हम क्या कर रहे हैं जो scoring topic है जासा कि आप सब जानते हुए simplification से approximation आपको 10 से 15 नंबर की आएगी exam में आपको यह 10 से 15 नंबर की आएगी number series जो है अगर आपको आएगी तो पांस नंबर की आएगी quality question अगर आगी तो पांस नंबर की यह overall अगर complete topic बोलूम है यह topic आपको 20 नंबर की आएगे यह topic आपको 20 नंबर की आने और आपको पता होना चाहिए कि आपको level क्या रहने वाला है इन questions का और ताकि हम daily basis पे इनकी practice करें हम अपनी speed को boost करें इसलिए मैं daily आपके लिए questions लेके आता हूं अभी 12 बजे आपकी math class रहती है and शाम को 4 बजे आपकी reasoning की class रहती है जि आप जाके हम क्या करेंगे arithmetic part पहेंगे कि पहले आपको क्या करो है exam में जाती है पहले आपको यह section attempt करनी है पहले आपको 20 number score करने है इसके बाद आपको डियाए के 5 number score करने है उसके बाद आपको arithmetic में move करना है So don't worry, हम यहाँ पर DIY भी discuss करेंगे, हम यहाँ पर arithmetic भी discuss करेंगे, previous year questions तो चलिए, आज आज भी हम start करते है कल हमने wrong number series की थी तो आज का जो exam मैंने उठाया है आपके लिए, आज की जो section उठाया है जो previous year question उठाया है उसमें भी आपकी wrong number series ही आई थी and this is little difficult devil थोड़ी सी difficult devil किया यह SBI clerical का paper है तो उसकी series जो है आप question number one देख सकते हो बोड पे question number, question is 718, 501 332 204 114 and 53 पहले मैं चाता हूँ कि आप एक बार वीडियो को pause करके इसको खुद solve करने का try करूँ चलिए guys I hope आपने try कर लिया होगा अगर मैं देखूँ तो मुझे दिख रहा है 53 स्टार्ट हो रही है 718 पे चल रही है तो मेरा पहला step क्या बनना चाहिए मेरे माइन पहले चीज़ आने चाहिए कि यह multiplication हो रही है लेकिन मैं multiply करता हूँ 53 स्टार्ट होता है 1 0 3 53 स्टार्ट होता है 1 0 6 ठीक है 1 0 6 प्लस 8 हो रहा है यह क्या हो रहा है इंटू 2 प्लस 8 ठीक है ऐसा हो रहा है अगर इसको करता हूँ 114 को 2 से करता हूँ तो क्या हो जाएगा 228-14 हो रहा है हमारा difference हमारा pattern अलग हो गया ठीक है इसमें हमको wrong number find out करने तो क्या नजर आएगा मेरे को एक चीज मेरे दिमाग में आ रही है कि यह जो है यह somewhat 729 के पास है 729 आपको पता है क्या है 9 का cube 729 क्या होता है 9 का cube this is somewhere this is somewhere around 512 ठीक है 512 के आसपास है तो यह हो क्या रहा है अगर इसको मेरे को 729 बनाना है तो इसमें 11 माइनस हो रहे है ठीक है यह क्या है 729 माइनस 11 तब जाके 718 आजाएगा 512 माइनस 11 ठीक है 512 माइनस 11 similarly अगर मैं यहां पर देखू तो यह क्या आएगा मेरा 343 माइनस 11 और 343 क्या है 7 का cube माइनस 11 ठीक है 204 अब अगला क्या होना चाहिए आपका अगला होना चाहिए आपका 6 का cube माइनस 11 ठीक है यह 9, 8, 7 यह 6 6 का क्यों माइनस 11 मतलब 6 का cube क्या होता 216 माइनस 11 तो यह बनना चाहिए था आपको 205 यह बनना चाहिए है 205 आ रहा है 204 that means this is the wrong answer this is the wrong answer यही wrong term है जो कि आपका question खराब कर रही है जो कि आपकी series खराब कर रही है that means आपका option number option number 204 option number 4 will be the right answer for this question right चलिए बैए move करते है आपके next question की तरफ guys अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो like करो अगर आपको कोई doubts आ रहे है तो नीचे comment section चल रही है comment section में आप comment करके पूछ सकते हो कि आपको क्या doubts आ रहे है क्या complaints आ रही है right चलिए move करते है देखो यह difficult डेवल की series आ अगर आप यह solve कर लेते हो that means आपकी काफी अच्छी preparation है number series में ठीक है और अगर अगर नहीं solve कर रहे है तो कोई बात नहीं हम solve करवा रहे है practice अच्छी करो daily लेगे आएंगे और आपकी speed को boost करेंगे चलो next time हमरे पास 3, 5, 8, 17, 33, 58, and 94 ठीक है 94 और इकाई इसमें difference दिख रहा है मुझे चलो difference देखो मैं क्या आ रहा है difference यहाँ पर difference आ रहा है आपका किस का 2 का यहाँ पर difference आ रहा है तू का आइस्था इस्था आगे बट रही है यहाँ बरेन सारत 3 का हम इदो चोई बात करनो तो यहां पर देपे दिफरेंस कितना आ रहा रहा आपका बत देखो यह और यह तो कुछ नहीं बन रहा था यह पुछриз बन गयुआ तो क्या अगला मैंने स्कूर थ्रूर्क्स कोई स्कूर तो तो ओक्छो तो आपको आपको समझ में आ रही है वीडियो अच्छी लग दिया तो लाइक करो गाईस चैनल को शेयर को ज़्यादा ताकि और भी लोग इनको देख पाएं आगे देखते हैं तो मैं देखू अगर तो सामने दिख रहा है मुझे यह मैं की सीरिज़ बनेगी यह क्या हो रहा है मल्टिप्ले हो रहा है ठीक है तब ही जाकर इतना जंप कर दिया आख से स्टार्ट हो लिए ग्याराऊ पहुंच लिए इसको अगरे देखू तो यह समवेर अरूंड मैन इन् 371 371 3 जै कितना हो जाएगा 3139 1113 1113 और यह है क्या 1100 मतलब 13 तो यह हो रहा है माइनस 13 इसकी बात करूं तो यहां पर क्या बन रहे है 128 x 3 24 6 7 8 और 3-13-13 करूंगा तो आजएगा अगर 371 तो यह भी क्या बन रहा है इंटू 3 करेंगे यहां बन आएगा बन मेंसे 3 मैनस करेंगे तो यह भी इंटू 3-13 बन रही है ठीक है यह करेंगे इसको अगर करेंगे तो यह 17 थीजा 17 थीजा one sorry 51 होता है 17 जिनजा के तो होता है 51 51-13 करना मुझे 53 48 38 यह ठीट अना चीए अगर 17 अगर 17 इंटू 3 करता हूं तो यह ठीट अना चीए लेकिन आपको बता यह नंबर बिल्कुल करेक्ट है यहां तक मेरी सिर्पार्ट यहां तक बिलकुल करेक्ट है मैं इसको देख लेते है इन्टु 3, 213, 24-13, 11 आजाएगा, ये भी number मेरा सही है, ठीक है, that means आपका wrong number जो है, वो यहाँ से निकल के आज़ाएगा, जो की pattern यहाँ फॉर्म निकर रहा है, यह आपका pattern गलत फॉर्म कर रहा है, ये भी आपका pattern गलत फॉर्म करेगा, ठीक है, that means आपका wrong number क्या है, 17, this will be your correct टंसर क्रेक्ट टंसर विल भी ऑप्षिन नमबर 317 राइट चलो आगे चलते हैं देखो गाइस मैं नहीं बोल रहा कि आपको यह लेवल आएगा लेकिन इससे कम-कम लेवल रहेगा इतना मैं शुरू ठीक है यह जो लेवल है तोड़ा डिफिकल्ड लेवल है एस बेक लड़क इसका एक्जाम है जो कि उस टाइम पे लेवल हाई गया थो इसका कट-off भी लो गया था चलो अगला कोशन हमारे पास 21 32 54 86 131 186 ठीक है देखें जरा क्या आ रहे है तो मुझे सामने सामने दिख रहे है यह आइस्था इस्था इंक्रीज कर रहे है तो यहांवे प्लस मैंस व 22 तो कुछ कुछ दिख रहा क्यों 11 क मैंली इस्था एंड़ चाहिन आना पर affair चाहते होिए फांना चीजित एंकी फिटवा अब अगर मेरा यह गलत आना तो यह गलत आएगा ठीक है सामने दिख रहा है अगर यह गलत है तो यह गलत आएगा देखें ज़रा आगे और पिछी दोनों खराब किया देखें ज़रा इसका डिफ्रेंस आता है 55 55 सामने दिख रहें सीरिस बननी चीए थी आपके ग्यारां बाइस 33, 44, 55 लेकिन बनी क्या यहां 32 और 45 वा गया जिसमीं खराब किस ने किया इस वाले नंबर ने ठीक है आपका रॉंग नंबर क्या आएगा रॉंग नंबर आजाएगा आपका 86 चलिए वाई नेक्स देखते हैं नेक्स आपके पास 9, 17, 53, 103, 310 और 619 ठीक है यह गिवन आपको ठीक है क्या दिख रहा आपको क्या सीरिस है तो यह नो से स्टार्ट हुए 619 से पहुंच हुए है अगर इसको मैं मुल्टिप्ले करता हूं इंटू टू बनता है से से सोबीस माइनिस एक ठीक है अगर इसको मुल्टिले करता हूं यह बनता है इंटू टू करताओ था यहां पर क्पार नहीं बन रहा यहां पर आपकोवकर बन रहा है अगर जह रॉंग नंबर होता है में अगर हो सिरे इंतुर ओंबर इंच और तरिक और यहां पर किया क्या एन्टाइडा इन थृ फ्लस उन से इंटू डू मेनस वन थे टीक है थारा सिच यह नबर करेक्ट हो गया तीक है डवंस जो पैटन खराब हो रहा है वो यह रदो यह दो मेरे खराब हो रहें आपका राइट आंसर जो की रॉंग नंबर है वो क्या है आपका 53 53 विल भी दा रॉंग नंबर एंड इस दा आंसर राइट गाइस चलिए i hope आपको इतने question समझ में आ गया होंगे कोई दिकत नहीं होगे आपको इसमें कोई doubts हैं तो जरूर comment box में mention करो कोई confusion है तो पूछो कोई pattern समझ में नहीं आ रहा तो पूछो कोई बात नहीं हम आपका आझसर जरूर करेंगे चलें चलते हैं next section quadratic के ओपर हमने कल भी कोशन प्रेक्टिस किया थे तो question आपकी screen पे 7m square plus 27 plus 18 ठीके तो science की बात करो science आएंगे इसके minus और minus sign के आएंगे minus और minus आएंगे ठीके वहाँ plus है plus का उल्टा minus हो जाएगा और minus plus के आएगा minus हो जाएगा ठीके अगर 90 दूसरी section की बात करो n की बात करो तो n में science के आएंगे plus और plus sign के एंगे plus और plus तुमुझे बताओ ये plus वाला कभी माइनस से बढ़ा हो सकता है नहीं सुरी यह माइनस वाला कभी प्रस से बढ़ा सकता है नहीं तो तरहने सापका आँसर क्या आजाएगा ये ठीक आपका आँसर डिरेक्ली आजाएगा क्या ये चलो नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट पर आते हैं नेक्स्ट आग बस 12 3m2-5m-12 3m2 जल्दी से एक सेकंड को देखते हैं इसका अंसर आना चाहिए एक सेकंड में आपका एक अंसर बनना चाहिए ठीक है माइनस 5m-12 और 3m2-8m-6 इस इकल जब दी कभी ऐसी सीरीज हो जब लास्ट में आपके जो हमारे यह वेरियबल यह जो क्या बोलते हैं इसको जो हमारे जो फिक्स नंबर होते हैं यह अगर हमारे क्या है अगर हमारे इनके साथ minus लगा हुए अगर इनके साथ minus लगा हुए तो आँखे बंद करके आपका answer क्या जाएगा no relation answer क्या जाएगा no relation तो का आउंसर क्या जाएगा इसका no relation option nobber 5 जो होगा no relation will be the right answer ठीक है ऑगर आपके यह यहां पे चाहे कोई वी जाई हो हमको फ Tal Certain अगल यहां पर यहां पर दोनों जगा मैंश है दोनों माइनिस चीह एकाव दोनों जगा माइनस हो आगा माइन-स दोने जगा माइन-स होता है तो आपका योड़ अंसर नो रिलेशन डिरेक्टली आ जाएगा चलिए भाई ठीक है मूव करते हैं नेक्स कोशिन की तरफ देखते हैं आगे आगे क्या मेरे पास इसको आठ और पंदरा कितना होता है ऑठ पंदरा हो जाता है आपका 28 होता तो यह तो नहीं बनेगा ठीक है यह 2X2 इंट टू यह बनगया 3 x5 अब इसको मुझे करना है कि यह क्या बन जाए 26 बन जाए टीक है अब देखो यह मैनस मैनस इनको दोनों को प्लसी करना तो 5510 10 10 8 8 16 sorry 3 6 12 9 5 10 10 20 20 बना 5 10 10 20 और यह 3 तूजा 6 ठीक है तो मेरा क्या बन गया 20 और 6 और 7 में 8 के साथ वैरियेबल है यहां पर 8 आ जाएगा और यहां भी 8 आ जाएगा ठीक है चलो next second of second है हमारे पास x की values आगई यह दो ठीक है second है मेरे पास 4N square प्लस 24 तो 4 into 35 को मुझे break करना है तो 2 into 2 into 7 into 5 को मुझे break करना है किस form में 24 की form में क्या बनेगा वही यह 5 to the 10 और 7 to the 14 ठीक है तो 10 और 14 डिवाइट करना किसी साथ भाई 4 के साथ ठीक है मेरे पास आगी x की value मेरे प comparison करना सीखो चलो इसका answer जो है मुझे comment box में mention करना कि इसका आपने answer क्या निकाला ठीक है यह चलो आपको करवाई देता हूं देखो कैसे करते हैं पहली बात क्या करना है आपको यह एक्स और वाइक करता हूं तो चलो क्या करना है मुझे यह minus 20 by 8 minus 20 by 8 ऐसे लिखना है दो बा माइनस 6 by 8 minus 6 by 8 ऐसे लिखना दो बार ठीक है अब कहां जाओ कि आप वीडियो दिखने के लिए पीछे चलो यहीं बता रहेता हूं आपको मैं क्योंकि आगे वाले इसको कैसे लिखना मुझे 10 by 4 4 by 14 by 4 ठीक है 10 by 4 14 by 4 समझते हूं क्या कर रहा हूं मैं ठीक है मैं क्या कर रहा और गी कर रहा हूं मैं थो साधी और फॉर Haidta这样 और एक नदाम रहा है का 120 ठीक है चलो यह बन गया 80 माने altre है यह मैं ए पड़ा इनको इन δोन आ गया इकवल यह आ गया बढ़ा ठीक है इनको करूंगा». चोबिस और असी तो यह बड़ा आजाएगा इनको करों यह 24 और फिर से 112 तो यह बड़ा आजाएगा आपका आपका अंसर क्या आएगा आपका एक्सिस ग्रेट दन इकल तो वाई अगर वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिल रहा है तो गाइस लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो और अगर आपको कोई डाउट सा रहें तो डाउट आप जरूर कमेंट बॉक से मेंशन करके पूछो ठीके कि परसमेटिक जो है नेक्ट टमेटिक के कोशन करेंगे ठीके अगला कोशन है मेरे पास अगले 2m square plus 12m plus 10 factors मनाने मुझे 2 और 10 के 2 और 10 को मुझे कैसे arrange करना है पहले science बता हूं science क्या आएंगे माइनस और माइनस माइनस के sign आजाएंगे ठीक है मुझे बनाना है 2 into 5 into 2 ठीक है मुझे चाहिए 12 मुझे 12 चाहिए तो 12 कैसे आएगा दस और दो ही तो आएगा यह दस और दो ही तो आजाएगा दस और दो बारा आजाएगा अगला क्या है अगला देखो अगला आपको इस फॉर्म में दिया हूँ n plus 35 by n plus sorry is equal to is equal to minus 12 ठीक है अब इसके factors लोगे यह कहाएगा n square plus 35 minus is equal to minus 12 n तो बनेगी में पास n square minus 12 n plus 35 is equal to 0 ठीक है अब 7 और factors बनाने मुझे 7 और 5 factors बन जाएगे 7 और 5 ठीक है यह बनेगे plus or plus के sign बनेंगे यह plus or plus के बनेंगे ठीक है plus plus ठीक है तो यह वैसी बढ़ा आजाएगा यह प्लस के sign सा आगए यह minus के sign सा आगए तो यह कभी बढ़ा होई next आपके पास भई next है हमारे पास simplification ठीक है कोच्छन से हमारे पास simplification के अगली है मेरे पास simplification सिंप्लिविशन देखेंगे 512 by 32 मैं ऐसे लिख रहा हूं इसको 512 by 32 into into 720 by 48 is equal to x-51 मैंने इसको इस तरह से लिख लिया ठीक है तो यह बनेगा आपका 8 428 64 64 4 1 4 कितने जा 4 16 थीके 4 16 थीके अब 16 1 16 3 थीके 3 2 3 4 240 थीके 240 यह यह यहां पर आएगा 51 प्लस हो जाए तो आपका अंसर एक 291 आंसर आएका 291 गाइस 10 शेक्ट कोशन answer mark कर दो 291 option number 2 will be the right answer 291 चलिए अगला कोशन जल्दी से करेंगे 153 divided by 17 सामने देख रहा है 153 divided by 17 कितने से जाएगा 153 7 जा तो 9 आ गया 153 divided by 17 मैंने लिख दिया 9 multiply by 81 9 क्या स्क्वेर क्या होता है तो बंजागा 6 ठीक है और 5 और 7 हो जाएगा और यह कितना बंजागा पॉस 676 इस इकल टो एक्सकोड़ तो 676 एक्सकोड़ रहा है तो 676 किसका स्क्वेर था कल भी देखा था हमने तो एक्सकी वैल्यू आजएगा प्लस-26 एक्सकी वैल्यू क्या आगे आपकी प्लस-26 ठीक है चलो भई बूफ करते हैं नेक्स्ट क्वेर दोसो पांच इंटु तेरा अगला है दोसो पांच इंटु तेरा इंटु एक्स इस इकल टू 16812.5 प्लस 1-2-502.5 यह कोश्वे न भई टिक है क्या करना मुझे पहले तो इसको मिल्डिपले करना पड़े गाlegen ठीक है ऐंदू एक्नी झकलटो 291 तो यह आ रहे हैं तो काट के क्या ना आएगा वह घुघ कटें सब्सक्स P 161 से करता हो तो इसको पूरा ही काटना पड़ेगा मुझे एक X की वैल्यू कि आएगी बई 293150 by 2665 तो देखो मुझे पूरा सॉल्व करने की जूरत नहीं है मैं ऑप्शन देखता हूं देखो अगर मैं इसको 20 से मुझे करता हूं तो 52 पाइगा ठीक है तो 52 पाइगा मुझे वह नहीं चाहिए ठीक है और लास्ट में मुझे चाहिए लास् तो 14 से कटेगा है तो आपका answer आजाएगा 14 एक्स की बज़वाज़े कि 14 अगला है आपका अगला question आपके पास देखो मैं जल्दी-जल्दी solve कर रहा हूं I hope आप मेरी speed match कर रहे हो अगर आप चाहते हो कि मैं आपको पूरा-पूरा explain करूं questions को कि कैसे मैं कर रहा हूं तो तीके चली आगे आगे पास 95 प्लस कोशन रहे 95 प्लस एक्स ठीके 95 प्लस X ऑस टू बई थ्री एक्स ऑस टू बैट्रिया वही ठीके प्लस फोर बाई थ्री इंटू फाइब बाई तो यह बनेगा 20 बाई 6 यह मन जाएगा आपका 20 बाई 6 तो शू काट लेते हैं न यह बन ज 6 बन जाएगा 10 बाई 3 यह मन जाएगा 10 बाई 3 इसको मन गए 10 बाई 3 इस इकुल टू इस इकुल टू 16 बाई 3 ढी प्लस 99 ठीक को यह आप कुछ south करो आपको कमेंट päक kit करना है मैंने 100 बना दी इसकी आपको कुछ नहीं करना इसको solve करना बस ठीक है इसको यह हैं वे भीजो यह बड़ता मुट करें यह बड़ता हो यह बहुँद ओक हो तो यह is equal to 16 by 3 plus 4 minus 10 by 3, ऐसे बनेगा, ठीक है तो LCM आएगा 3, ठीक है 16 plus 12 minus 10, ठीक है, तो यह आएगा 2X by 3, यह 3 और 3 कट गया ठीक है, 12 28, 20 में 18 2X is equal to 18, तो आंसर आजेगा भी आपका 9, आंसर आजेगा आपका निकल के 9, ठीक है, आंसर आजेगा क्या करना, आपको समझाना भी तो है बीच बीच में ठीक है, आपको समझाना भी है और अगर आपको doubts आ रहे हैं, तो मैं बार बार बोल रहा हूं You can ask us, ठीक है कोई problem आ रही है, तो you can WhatsApp me on given number WhatsApp करना, don't call ठीक है, और अगर आपको इन lectures की PDF चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगी, आपको WhatsApp करना है, इस number पर आपको इस lecture की PDF भी मिल जाएगी, जितने भी lectures हम डाल रहे हैं, चाहे reasoning के हो, चाहे English के हो, चाहे reasoning के हो, चाहे maths के हो वो lecture की PDF सबको मिल जाएगी So अगर वीडियो अच्छी लगिए, तो like करो share करो, subscribe करो and comment करो So thank you guys, all the best कल मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, thanks